तो doston मैं पहुंच चुका हूं एक farm पर और बहुत ही बेहतर farm है और मैं farm के ऑनर से अभी मिलता हूं। तो आप लोगों को बताता हूं doston, पहले मैं इस farm का पूरा स्ट्रक्चर दिखा देता हूं। काफ़ी ज़्यादा मजबूती से बनाया गया ये farm है doston और हाइट भी काफ़ी ज़्यादा है। तो मैं आप लोग को पहले ऐसे इसको दिखा देता हूं, इसके बाद मैं फार्मर से मिलवाता हूं। और टंकी के लिए doston क्या ज़बरदस्त बनाया है फार्मर ने, और ऊपर देख सकते हैं doston. तो अभी वो फार्मर आ रहे हैं, कहीं बाहर गए हुए हैं, जैसे ही आते हैं doston हम आपको उनसे तुरंत मिलवाते हैं। और मैं एक चीज़ और आपको दिखाना चाहूँगा doston कि इसमें जो लोहा लगाया गया है ये काफ़ी ज़्यादा टिकाऊ है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। तो अभी जैसे ही फार्मर से मुलाकात होती है doston, इसके बारे में मैं बात करता हूँ। और यहाँ पे एक सबसे नायाब चीज़ जो आज मैंने देखा है doston, काफ़ी खर्चे बच जाने वाली चीज़ें हैं इसमें, वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि आ, अभी तक आपने सिर्फ ऊपर में पानी का जो पाइप होता है doston ऊपर से जाता है, वही आपने देखा होगा। पर यहाँ पर doston आपको मैं दिखाना चाहूँगा कि इसमें आप देख लीजिए, ये सारे के सारे पाइप जो हैं ये नीचे दिए गए हैं। ये जो सिस्टम है doston, इससे क्या होगा, कहीं ना कहीं ये ऊपर वाले से ऊपर जिस तरह से हम लोग पाइप लगाते हैं उससे ये वाला ज़्यादा बेटर है मेरे हिसाब से। बाकी इसका रिस्पॉन्स कैसा है वो तो फार्मर ही बता पाएंगे। इसमें आपको मैं टंकी दिखा दूं doston, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये टंकी है और टंकी के ऊपर से इन्होंने काफ़ी अच्छे से उसको पैक कर रखा है ताकि किसी भी तरह से पानी गर्म ना हो। और ये देख सकते हैं doston, ये जो लोहा है ये काफ़ी, इस लोहे के बारे में मैं आपको दिखा दूं doston, और अभी फार्मर से बात करूंगा। ये देखिए क्या बेहतर तरीके से सेटिंग किया गया है, तो काफ़ी मजबूत है doston. और फार्मर भी आ चुके हैं, अब हम लोग चलते हैं और डायरेक्ट फार्मर से मिलते हैं। थोड़ा डॉक्टर साहब फार्मर को लेने गए थे doston, तो अभी आ चुके हैं। सर नमस्कार,
नमस्कार।
सबसे पहले तो सर अपना नाम बताएं।
मेरा नाम करीम अंसारी है।
करीम अंसारी जी।
हाँ।
सर एक चीज़ मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि ये जो सेट है आपका, ये कितने कितने बर्ड का है दोनों?
हम्म। ये दोनों एक एक हज़ार वाट का है।
एक एक हज़ार बर्ड का है।
वर्ड का है।
उसमें आपने जैसा कि अभी आपके मुर्गे कितने दिन के हो चुके होंगे?
वो आज तीस दिन रनिंग है।
तीस दिन रनिंग में है।
हाँ।
तो जैसा कि सर ये farm मैं देख पा रहा हूँ आपका, और इसमें आपने ये वाला जो लोहा लगाया है ये तो काफ़ी मोटा है। ये कितने केजी वाला पाइप है?
हम्म। ये एक पाइप वही चौंतीस पैंतीस किलो जाके बैठता है, बीस फीट पाइप।
बीस फीट पाइप, चौ चार इंच का लोहा है।
हाँ, चार इंच का है ये। हाँ हाँ।
तो यानी काफ़ी ज़्यादा महंगा पड़ा ये।
हाँ उस समय जब मैं लगवाया हूँ तो महंगा भी था ये नवासी रुपये किलो मुझे पड़ा था।
पर जी जी। नवासी रुपये किलो पड़ा था।
हाँ।
अच्छा सर, मैं ज़्यादा बात तो नहीं करूँगा आपसे क्योंकि वो बातें अलग हो जाएंगी। मैं डायरेक्टली यही पूछूंगा कि ये जो एक एक हज़ार के दो साइड आपने बनवाया है, बीच में आपने इसके स्पेस कितना दिया हुआ है?
इसमें स्पेस ये है अट्ठारह फीट। हाँ हाँ हाँ।
अट्ठारह फीट आपने स्पेस भी दिया हुआ है। तो ये बताएं सर कि ये जो सेट आपका दोनों कंप्लीट हुआ है, इस सेट में कितना पैसा लगा हुआ है अभी?
हम्म। इसमें साढ़े तीन लाख रुपए लगा हुआ है।
साढ़े तीन लाख रुपया में आपका लोहा से लेके पतरा, जाली, ईंटें, मजदूरी और सारी चीज़ें।
हाँ। ईंटें मजदूरी सारी चीज़ें। इसमें टंकी और नल भी इन्वॉल्व है।
अच्छा, टंकी, नल, यानी जितना भी सिस्टम दिया गया है इसमें, वो सारा कुछ मिला करके आपने इसमें साढ़े तीन लाख रुपए का invastment किया है।
हाँ इन्वॉल्व। हाँ। हाँ।
इसमें क्या आपका फीडर और ड्रिंकर भी ऐड है क्या?
हाँ फीडर और ड्रिंकर सब ऐड है।
साढ़े तीन लाख में वो भी उसी में मतलब ऐड है।
हाँ हाँ ऐड है।
तो वैसे मैं एक चीज़ और जानना चाहूँगा सर कि अभी इसका जो हाइट है, आपने काफ़ी ज़्यादा हाइट दिया है, इसका क्या कारण है?
हम्म।
इतना हाइट देने का क्या रीज़न है?
इसका हाइट देने का यह रीज़न है, जैसे ठंडी में तो पूरा पैक ही रहता है, उसका कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगा।
जी। हम्म। जी जी।
और जो गर्मी के सीज़न होते हैं उसमें ज़्यादा हवा लगने का चांस ज़्यादा रहता है।
जी। हवा लगने का चांस ज़्यादा रहता है।
हाँ हाँ और उसमें हवा की ज़रूरत रहती है, ऑक्सीजन खुला बाहर जाए अंदर आए।
तो हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, यानी गैस ना बने इसलिए आपने इसको बनाया है कि काफ़ी हाइट दिया है।
हाँ इसलिए आ, हाँ गैस ना बने। हाँ बनाया हाइट हाँ।
सर ये इसका हाइट कितना होगा लगभग?
इसका हाइट आठ फीट है।
आठ फीट यहाँ दीवार से लेके ऊपर तक ये आठ फीट।
हाँ। हाँ दीवार से लेके हाँ हाँ आठ आठ फीट है।
मैं ये जानना चाहूँगा, आपने जो जाली लगाया है ये कितने फीट की जाली लेके आए थे आप?
हाँ। ये जाली आठ फीट की लाए थे।
आठ फीट की जाली है।
हाँ हाँ।
तो आठ फीट की doston जाली है और जैसा कि आप देख पा रहे हैं काफ़ी ज़्यादा हाइट है और ये हाइट इसीलिए रखा गया है doston ताकि गर्मी के मौसम में ही इसमें हीट स्ट्रोक ना हो और बर्ड अच्छे से रहें। और यहाँ पे ये जो पाइप दिया गया है सर, ये ऊपर वाला, ये वाला पाइप, ये ये कितने में पड़ा है आपको?
ये भी वही नहीं पचासी रुपए में पड़ा है।
सेम रेट में पचासी रुपए में।
हाँ ये ये है कि उस समय थोड़ा लोहा का दाम कॉस्टली था।
अच्छा।
जब हमने बनवाना शुरू किया तो उस समय लोहा का रेट कॉस्टली था।
जी।
अब इस समय हो सकता है कि पचहत्तर और अस्सी में आता हो।
जी। पचहत्तर अस्सी में।
हाँ।
और इसमें जो आपने ऊपर की चदरें लगाई हुई हैं, ये कितने में पड़ी थी आपको?
हाँ। ये एक मुझे पड़ा था पाँच सौ रुपये का और एक चार सौ बीस से तीस रुपये का, कंफर्म याद नहीं है, ऐसे ही पड़ा था।
जी। जी जी। अच्छा, इसका चौड़ाई कितना है?
इसका चौड़ाई साढ़े तेईस फीट है अंदर अंदर।
साढ़े तेईस फीट अंदर अंदर।
हाँ।
तो बाकी यानी लगभग 25 फीट के करीब में बाहर से पकड़े तो बाहर।
हाँ पच्चीस हाँ बाहर से पच्चीस फीट के।
अच्छा इसका रिस्पॉन्स कैसा रहता है सर? ये जो आपने ड्रिंकर लगा रखा है, ये इससे क्या फ़ायदे होते हैं?
हम्म।
ज़रा इसके बारे में बताएँ।
इससे ये फ़ायदे होते हैं, जैसे ड्रिंकर में पानी जो आता है, ठीक है, इतने बर्ड्स हैं, एक बैग पानी पी नहीं लेते हैं।
जी। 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 बिल्कुल।
जब वहाँ से हमारा टंकी से पानी छूटा तो ज़मीन के नीचे जब आया तो वो थोड़ा जैसे गर्मी के सीज़न में ठंडा हो जाता है और वो ठंडी के मौसम में थोड़ा ज़मीन के नीचे जब रहता है तो गर्म हो जाता है।
जी। जी। गर्म हो जाता है।
हाँ ये फ़ायदा है चिक्स के लिए।
अच्छा यानी ठंडी में आपका मुर्गा ठंडा पानी पाएगा, ठंडी में गर्म पानी पाएगा और गर्मी के टाइम पे बढ़िया ठंड पानी पाएगा।
हाँ। हाँ। नहीं, गर्म पानी पाएगा, ठंडी में गर्म पाए। हाँ। ठंड पाए। हाँ इससे क्या होता है कि जैसे पाइप में है तो पाइप में ज़मीन के नीचे है पानी तो वो ज़ाहिर सी बात है थोड़ा ठंड हो जाएगा।
जी जी जी। जी। थोड़ा ठंड हो जाएगा। ये तो बिल्कुल जैसे लोग मटके में पानी रखते हैं तो सिर्फ़ ठंडा होने के लिए रखा जाता है।
हाँ। हाँ वही चीज़ है। हाँ हाँ।
तो दोस्तों आ, करीम भाई का बहुत ही ये जो टेक्निक मैंने देखा है। अच्छा सर इस तरह का टेक्निक कहीं आपको किसी फार्म में दिखा है अभी तक? आपने कैसे इसको मतलब कैसे आपने सोचा कि इस चीज़ को ऐसा बनाया जाए तो ज़्यादा बेटर रहेगा?
अब ये देख लीजिए, आजकल यही चल रहा है कि कोई ना कोई किसी ना किसी को नॉलेज देता ही है।
जी जी।
ऐसे एक फ्रेंड ने मुझे भी नॉलेज दिया तो मुझे अच्छा लगा उनका नॉलेज तो मैंने हाँ हाँ
जी। बिल्कुल नहीं नहीं काफ़ी बेहतर लगा। मुझे भी मैं भी ये चीज़ अब भी देखा ना तो मुझे भी लगा कि यार ये तो होना चाहिए था क्योंकि ये बहुत ही अच्छा है इसमें आपका बहुत सारा खर्चा भी बच रहा है।
हाँ हाँ तो वही चीज़ है। हाँ हाँ।
बहुत अच्छा लगा सर आपसे मिल करके और ये जो आपका सिस्टम देखा ये तो मुझे और भी अच्छा लगा।